सो हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों अगर हम बात करने वाले हैं अभ्युदय योजना के बारे में, आप लोग जानते ही होंगे। तो इसमें जो दोस्तों फर्स्ट रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ था वो काफ़ी लंबे समय से स्टार्ट हुआ था और इसकी सारी कक्षाएँ भी प्रॉपरली तरीके से चल रही हैं। तो अब जो है इसके दोस्तों यहाँ पे नए सत्र यानी कि 21-22 का लिए रजिस्ट्रेशन जो है स्टार्ट हो गया है। जस्ट अभी जो दोस्तों इनके अभ्युदय योजना के ऑफिशियल पोर्टल पर जो अभी एक घंटे पहले ही यहाँ पर एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करते हुए यहाँ पर आप सभी को नोटिफिकेशन दिया गया है। अगर आप इसमें रुचि रखते हैं दोस्तों, आप यूपीएससी, यूपी एसएससी की तैयारी वगैरह करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अभी से करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों इसमें जो है नए सत्र के लिए ऑनलाइन प्रक्रिया आज से स्टार्ट कर दिया गया है और इसके जो है जो पेपर होने हैं, इसके एंट्रेंस टेस्ट वगैरह होने हैं, वो हाल ही में इसके जो है डेट निर्धारित की जाएगी। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपको कैसे करना है इसका फुल प्रोसेस वीडियो आपको साथ ही यहाँ पर वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और मैं यहाँ पर आपको डायरेक्टली जो है दिखाने भी वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट की नोटिफिकेशन दिखाते हैं, उसके बाद इसका जो है ऑफिशियल लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिस्ट में मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हमने फेसबुक पे आकर के फेसबुक पेज पर दोस्तों यहाँ पर मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना आप लिख करके सर्च करेंगे सर्च बॉक्स में, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले ही मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना का ऑफिशियल पोर्टल मिल जाता है, जो कि गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन का यहाँ पर लिखा रहेगा। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे, अभी जस्ट जो है कुछ ही समय पहले यहाँ पर जो है ये नोटिस जारी की गई है। देख सकते दोस्तों यहाँ पर दो घंटे अभी पूर्व हुए हैं और यहाँ पे जो बता दिया गया है कि मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना के अंतर्गत सत्र 2021-22 की साक्षात कक्षाओं के लिए आवेदन अब स्वीकार किए जा रहे हैं। इच्छुक अभ्यर्थी abhyuday dot U P dot G O V dot in पर जाकर अपना पंजीकरण कर सकते हैं। विभिन्न साक्षात कक्षाओं के लिए परीक्षा तिथि की घोषणा शीघ्र ही करी जाएगी। नए सत्र के लिए सभी विद्यार्थियों अभ्यर्थियों को आवेदन करना होगा। जो छात्र अभी जो है साक्षात कक्षाएं कर रहे हैं उन्हें भी आवेदन करना होगा। जो लोग दोस्तों यहाँ पर साक्षात कक्षाएं कर रहे हैं उन्हें भी इसमें आवेदन करना होगा। साथ ही इसकी जो तिथि इसको जो है कक्षाओं की जो तिथि होगी यहाँ पे वो परीक्षा की, वो जो है शीघ्र ही यहाँ पे जो है घोषणा की जाएगी। अब इसमें रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको डायरेक्टली यहाँ पे वेबसाइट का लिंक बता दिया गया है। तो चलिए वेबसाइट को विजिट करते हैं। वेबसाइट मैंने दोस्तों यहाँ पर क्रोम ब्राउजर में जो है ओपन कर रखा है। यहाँ पे देख सकते हैं abhyuday dot U P dot G O V dot in. तो यहाँ पे देख सकते हैं यूपीएससी इंटरव्यू परीक्षा में चयनित अभ्यर्थियों के लिए विशेष सूचना, जो भी सूचनाएं जारी की जाती हैं इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे देख पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आपको इस तरीके का इंटरफेस वेबसाइट का देखने को मिलेगा। यहाँ पे कुछ आपको इसी तरीके का वेबसाइट इंटरफेस नजर आएगा, पर आपको अंदर में जाने के लिए दोस्तों आपको इस अभ्युदय वाले जो है लोगो पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने एक नया इंटरफेस इस तरीके से आ जाएगा। ऊपर की तरफ स्क्रॉल करते जाएंगे तो हमें यहाँ पर कई सारी देखिए नोटिफिकेशन मिल जाती है। आप और ऊपर जाएंगे थोड़े से दोस्तों यहाँ पर हमें जो है सबसे नीचे आना है।
और यहाँ पे देखिए आपको मिल जाता है how to apply, you can apply for online classes by following this simple step. तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना एग्जामिनेशन सिलेक्ट करना है, उसके बाद अपने फॉर्म को फिलअप करना है, वेरीफाई अकाउंट करना है, उसके बाद गेट कंफर्मेशन पर क्लिक करके सारी अपने डिटेल को वेरीफाई कर लेना है। तो देखिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन नाउ वाले बटन पर यहाँ पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप जिस भी कोर्स की तैयारी करना चाहते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं register to apply for online preparation classes, यानी जिस भी क्लास के लिए आप यहाँ पे प्रिपरेशन करना चाहिए, यानी कि तैयारी अपना करना चाहते हैं, उस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यूपीएससी, यूपीपीएससी, उसके बाद सीडीएस, उसके बाद यूपीएससी, यूपीपीएससी मेन, उसके बाद दोस्तों जेई नीट, उसके बाद यहाँ पे इंटरव्यू वगैरह, और यहाँ पे एनडीए, अदर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन यहाँ पे दिया गया है, जैसे टेट वगैरह, पीओ एटसेट्रा। अगर यहाँ पे दोस्तों आप नीट का जेई का करना चाहते हैं, किसी भी फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम किसी पर भी एक क्लिक करते हैं तो उस पर आपको क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस हो जाएगा। उसके बाद नया पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया आज से स्टार्ट हो गई है, इसमें आप कर सकते हैं, देख सकते हैं एग्जामिनेशन इन्फॉर्मेशन में आपने जो सिलेक्ट किया आ चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके पर्सनल इन्फॉर्मेशन देना है। सबसे पहले नाम, फादर नेम, उसके बाद आपको यहाँ से अपना जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल या फीमेल। उसके बाद दोस्तों यहाँ से अपना डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। उसके बाद ईमेल आईडी है तो यहाँ पे डाल दे, फ़ोन नंबर डाल दे, अपना डिवीजन सिलेक्ट कर ले। यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं जितने डिवीजन में चालू हुआ है यहाँ पर डिवीजन आपको नज़र आ जाएगा। तो आगरा, अलीगढ़, प्रयागराज, आजमगढ़, बरेली, बस्ती डिवीजन, चित्रकूट, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं देवीपट्टन, उसके बाद अयोध्या डिवीजन, गोरखपुर, लखनऊ डिवीजन, मेरठ, उसके बाद यहाँ पे विंध्याचल दोस्तों, यहाँ पर मुरादाबाद, सहारनपुर, वाराणसी, झांसी, कानपुर। तो इतने डिवीज़न यहाँ पे अभी दिए गए हैं। इन डिवीज़नों में से जो आपका डिवीज़न लगता होगा, मंडल आपका लगता होगा, उस मंडल को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। इस तरीके से मंडल सिलेक्ट कर लेंगे दोस्तों तो आपको क्या करना है, यहाँ पे हाई स्कूल का जो है यहाँ पे आपको देना है ब्यौरा कि आपने इंटरमीडिएट किया, ग्रेजुएशन किया, पोस्ट ग्रेजुएशन की है, वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो आपकी हाई स्कूल की पूरी यहाँ पे ब्यौरा दे देना दोस्तों, आप पास हुए थे, उसकी फेल हुई, यहाँ पे सिलेक्ट बोर्ड का नाम, उसके बाद यहाँ से आप देखेंगे यूपी सीबीएसई बोर्ड से किए थे, आईसीएसई या फिर अदर, ये सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको पासिंग ईयर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, आपने किस ईयर में पास हुए थे। उसके बाद ऑब्टेन मार्क वगैरह जो आपके परसेंटेज में थे, परसेंटेज आपको यहाँ पे लिख यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, यानी कि आपके परसेंट कितने बने हुए थे। तो परसेंट यहाँ पे सिलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखेंगे अपना हाई स्कूल का रोल नंबर डाल देंगे दोस्तों। अपलोड मार्कशीट सर्टिफिकेट यहाँ पे आपको पीएनजी फाइल में अपलोड करना होगा। अपलोड करने के लिए दोस्तों यहाँ पे मोबाइल से भी कैप्चर करके रख सकते हैं। तो इस पर ब्राउज वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपने जहाँ पर भी रखा है उसे यहाँ पर सिलेक्ट करके अपलोड कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से इंटरमीडिएट की डिटेल सेम प्रकार से भरनी है, आपके पास है यहाँ से सिलेक्ट करना है या फिर अपीयरिंग में चल रहा है उसे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सिलेक्ट बोर्ड का नाम, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पासिंग ईयर, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके जो परसेंटेज बने हैं उसको परसेंटेज यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। देन इंटरमीडिएट का भी आपको रोल नंबर यहाँ पे डाल देना है। सेम प्रकार से दोस्तों यहाँ पर आपको एड्रेस यहाँ से आपका अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेना है। पर यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो प्रक्रिया अभी नए सत्र के लिए स्टार्ट हुई है, वो कुछ जिलों में स्टार्ट हुई है। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख पाएंगे फतेहपुर, कौशाम्बी और प्रतापगढ़, प्रयागराज। अभी सिर्फ चार जिलों में स्टार्ट हुआ है। धीरे धीरे करके यहाँ पे सभी जिले ऐड होते चले जाएंगे। आपको इस पर विजिट करके चेक करते रहना है आपके ज़िले की जो है यहाँ पर ऑप्शन कब इनेबल होता है। तो यहाँ पर एक आपको सिलेक्ट कर लेना दोस्तों। सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको अपने पूरी एड्रेस यहाँ पे फिलअप कर देनी है। आप अपने आधार कार्ड के बैक साइड में देख करके पूरी एड्रेस यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सबमिट कर देंगे तो आपकी पूरी फॉर्म जो है फिलअप हो जाएगी। इस तरीके से आगे की प्रोसेस भी निभाते हुए आप इस तरीके से यहाँ से इसमें जो है रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल के भी थ्रू। तो दोस्तों 21-22 के सत्र के लिए जो है रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया। आप लोग फटाफट जो है रजिस्ट्रेशन कर लें। मन में कोई सवाल है कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक एवं शेयर करना ना भूलें। शायद पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।